आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Physics, Chemistry, Biology डाउट्स का सपाया बस अपना फोन उठाओ, Question की पोटो कीचो Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download now Hello friends, Question is In which of the following molecules The central atom does not have SP3 Havitization मतलब हमसे पूचा गया question में कि यह सारे molecules दिये हैं हुए है उसमें से कौन से molecules का Central Metal का Havitization SP3 नहीं है So यह दिखते हैं First अपना SF4 SF4 के में S के कितने उत्ते बैलेंस इलेक्ट्रोंस 6 हुतने हैं, कितने उत्ते हैं, 6 हुतने हैं S F F F F F तो अपने 1,2,3,4 4 share pair हुए है बच्चे कितने? 2 तो अपने 1 हो गया, loan pair 4 sigma bond plus 1 loan pair तो अपने कितने हो गया? 5 5 का अपना क्या हो जाएगा? SP3 Dehybridization इसका एक concept हो रहा है other way वो यह होता है, कि total number of valence electron Electrons Electrons Divided by 8 So, अपने कालते हैं total number of valence electron F के होते हैं 7 x 4 28 Plus S का उतने 6 Divide by 8 28 plus 6 अपना हो गया? 34 Divide by 8 और 8 4 ता कितने होता है? 4.something होगा 4.25 5 तो गिटर दन फूर है तो लेली इस एकल तो 5 उपर स्ट्रिक्टर से भी वही इस अप्डा रहा था तोस्ता क्या होगा? SP3 D 3 तो अपना A option हो गया? Wrong Does not have SP3 पूचा है तो अपना A option हो गया? Correct आई यह देखते हैं 2nd one BF4 minus B के केतने होते हैं? 3 BF4 minus है तो एक एक electron enter हो गया अब कितने हो गया? बच्चे 4 So आई यह BF Sigma bond कितने हो गया? 4 Loan pair कितने हो गया? 0 यह अपना होगा Sigma bond Loan pair is equal to 4 तो अपना क्या होगा? SP3 और एक और concept है वैसे तो आप करी लेंगे 4 देखते हैं 3rd one देख लिए यह कुशन गया है NH4 plus NCH4 NH4 plus NH4 plus NH4 plus सबस्तों आपना गया प्रस्तों इस अपना हो गया तो इस कितने बच्चे? 4 NH H H H H H H plus SIGMA bond हुए 4, Lone pair हुए 0, SIGMA bond Lone pair is equal to 4, तो हुए SP3, Carbon के वने से लेक्षन, 4 carbon H, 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 SIGMA bond plus Lone pair is equal to 4, तो हुए SP3, तो आई और सब हो गया SP3 तो अपना C option हुआ रॉंग, B हुआ रॉंग, D हुआ रॉंग तो अपना A option हुआ I hope आपको concept समझा गया होगा Thank you